Hey guys, back to my channel Mahi Trindu blog. I hope you are doing well. So guys, आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाली हूँ वो है the dermaco के प्रोडक्ट। अगर आपकी स्किन भी मेरी स्किन की तरह है, आपकी स्किन पर एक्ने की प्रॉब्लम है या पिंपल्स ज़्यादा हो रहे हैं, उसके डार्क स्पॉट्स रह गए हैं, या आपका स्किन बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेशन है, या फिर आपकी स्किन अनइवन हो गई है और डल हो रही है, सन डैमेज हो गया है, तो मेरे पास आज आपके लिए बहुत अच्छा सोल्यूशन है और बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। साथ में ये डर्माटोलॉजिस्ट टेस्टेड भी है, तो हार्म नहीं होने वाला है आपकी स्किन पर। आप इसे इजी यूज कर सकते हो। गाइस, मैं जिस प्रोडक्ट की बात कर रही हूँ वो है ये तीनों प्रोडक्ट, आप देखो। और आज मैं आपको इससे makeup की भी करके दिखाऊंगी है। तो चलो पहले इसका यूज कैसे करते हैं वो देख लेते हैं।
हे गाइस, तो आप देख सकते हो विदाउट makeup मेरा फेस पर कितने ज़्यादा एक्टिव एक्निक हैं और साथ में डार्क स्पॉट्स हैं एक्निक के, और अनइवन टोन भी स्किन मेरी नज़र आ रही होगी आपको। तो सबसे पहले हम फेस वॉश यूज़ कर लेते हैं। फेस वॉश यहाँ पर हम one percent kojic acid face wash जो टू डबल नाइन में हंड्रेड एम एल मिल जाता है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही थिक है, तो दो से तीन महीने आराम से आप इसको चला सकते हो। तो ज़्यादा प्राइजली नहीं है, टू डबल नाइन ही है और इस पर ऑफ़र भी चलते रहते हैं। इसमें आपको वन परसेंट Kojic acid के साथ वन परसेंट niacinamide और अल्फ़ा अर्बुटिन मिल जाता है। इसमें जो Kojic acid है ना, वो आपके पिगमेंटेशन को रिड्यूस करता है, डार्क स्पॉट्स पर ट्रीट करता है और आपके एक्ने स्कार को स्मूथ और साथ में रेडियंस ग्लो बनाता है। इस तरह से प्रोडक्ट हाथ में लेंगे और फॉर्म जेल बनाने के बाद अपने स्किन पर रब करेंगे। निया niacinamide में जो इंग्रेडिएंट्स मिले हैं वो आपके स्किन को डिसकलरेशन की प्रॉब्लम है उसे ट्रीट करता है। वहीं अल्फ़ा अर्बुटिन आपके जितने भी डार्क स्पॉट हैं उसको फेड करता है, मेलाज्मा से ट्रीट करता है और स्किन को अनइवन टोन बनाने के लिए हेल्प करता है। टू से थ्री मिनट मसाज करने के बाद मैंने यहाँ पर प्लेन वाटर से अपना फेस वॉश कर लिया है। आप देख सकते हो मेरे स्किन पे एक नेचुरल ग्लो आ गया है। अब मैं इसको पैड ड्राई कर लूँगी और सीरम यूज़ करूँगी। यहाँ पर मैंने सीरम भी टू परसेंट Kojic acid का सीरम यूज़ किया है जो थ्री तीस एम एल की बोतल मिल जाती है फोर डबल नाइन में। डोंट वरी, सारे प्रोडक्ट पर ऑफ़र चलते रहते हैं। सारे प्रोडक्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं।
साथ में आपको यहाँ पर जो 2% Kojic acid मिलता है ना, वो आपके एंटी एजिंग पर भी इफेक्ट दिखाता है, आपके डार्क स्पॉट को लाइट करता है, मलाजमा से ट्रीट करता है। और इसकी कंसिस्टेंसी देखो बिल्कुल वाटरी बेस है जो आपकी स्किन पर एकदम ईजी ही ऑब्जॉर्व हो जाती है। इसमें 1% आपको अल्फ़ा बटन मिल जाता है। अल्फ़ा बटन आपकी skin hyper pigmentation, melasma, acne marks पर भी ट्रीट करता है। तो अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसे डेली बेस पर यूज़ कर सकते हो, डे और नाइट दोनों में यूज़ कर सकते हो। स्किन में अच्छे से ऑब्जॉर्व हो गया है। अब देखो मैं यहाँ पर लिप्स पर अपने बोरो प्लस लगा रही हूँ। बोरो प्लस आपके जो ड्राइनेस लिप्स पर होते हैं ना, बिल्कुल स्मूथ कर सकता है और सस्ता भी है, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसके बाद मैं यूज़ करने वाली हूँ 30 SPF का टिंटेड BB cream, जो डर्मा प्रोडक्ट का ही है, Sunscreen है। आ, ये आप जो डेली बेस पर BB cream या सीसी क्रीम लगाते हो ना, उसकी जगह आप इसको लगाओ। इसमें आपको 2% niacinamide और 1% hyaluronic acid complex aqua gel मिल जाता है, जो तीस ग्राम, 30 ग्राम का आ जाता है। ये मैंने बेच लिया है, आप इसमें कोई भी सेट ले सकते हो, 3 सेट में आते हैं। 30 SPF के साथ आपको ये Sunscreen मिल जाता है, जो इसमें इंग्रेडिएंट्स है जैसे niacinamide आपके डार्क स्पॉट को फेड करता है, आपके ब्लैमिश को कवरेज करता है, एक डुई इफेक्ट देता है और आपके पिगमेंटेशन को भी हाइड करके एक विजुअल कवरेज देता है। बहुत ज़्यादा हाई कवरेज नहीं है, बट एक नॉर्मल कवरेज देता है, बहुत अच्छा इफेक्ट रहता है। इसको आप जैसे नॉर्मल बीबी या सीसी क्रीम यूज़ करते हो, उसमें आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलती है, तो आप इसको यूज़ करिए। आपके ये ओपन पोर्स को भी मिनिमाइज़ कर देगा, आपकी स्किन को हाइड्रेट रखता है, कि उसके, क्योंकि इसके अंदर जो hyaluronic acid complex and aqua gel है वो आपके हाइड, आपके मॉइस्चराइज़र को लॉक कर देता है, जिससे आपकी स्किन जो है वो हाइड्रेट रहती है। आप इसका फिनिश देख सकते हो। आप कोई भी makeup look क्रिएट कर सकते हो, लेकिन आप डेली बेस पर makeup करने का आपको टाइम नहीं मिलता है, तो आप इस वाली BB cream को यूज़ कर सकते हो। ये लाइट कवरेज के साथ आपको अच्छी फिनिश दे देता है। और इस तरह से आप आईब्रो फिलअप कर लीजिए और आंखों में काजल लगा दीजिए, क्योंकि क्योंकि काजल से आपका फेस का लुक ही चेंज हो जाता है। इसके बाद ना आप अपने टिंटेड वाली लिपस्टिक लीजिए या फिर कोई नॉर्मल लिपस्टिक भी लिक्विड वाली लेकर उससे ब्लश लगा सकते हो। यहाँ पर मैंने पीच कलर का लिया है। अगर आपको ब्लश पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हो। अगर आप वर्किंग वुमेन हो या टीजर, टीनेजर हो, कॉलेज जाती हो, डेली बेस पर आप makeup नहीं कर सकते हो, तो आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल डुई, डुई फिनिश देता है और स्किन पे ग्लो रखता है। और Sunscreen के साथ इसमें आपको ना जो आपका 30 SPF है वो Sunscreen डैमेज से भी बचाता है, pimple से भी बचाता है। काफ़ी सारे इसके बेनिफिट है।
जैसा कि मैंने आपको बताया। फिर इसके बाद आप जिससे ब्लशर लगाए हो उसी से लिपस्टिक लगा लो। बस यहाँ पर लाइट लिपस्टिक मैंने यूज़ किया हुआ है। आप अपनी कोई भी फेवरेट लिपस्टिक यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अभी तक अच्छी लगी है तो एक लाइक शेयर कमेंट कर दो यार, क्या जा रहा है, और ये वीडियो शेयर भी कर दो। फिर यहाँ पर जो मेरे तिल थे ना उसको मैंने आईलाइनर से हाईलाइट कर लिया, क्योंकि यार तिल है तो उसको दिखाना तो बनता ही है, है ना। तो क्योंकि तिल से थोड़ा फेस पर देखो मेरे कितने अच्छे से चमक आ गई। यहाँ पर ट्रांजेक्शन करते हुए कपड़े चेंज कर लो। और यहाँ पर देखो मैंने कपड़े चेंज कर लिया है, मैंने ये इयररिंग्स डाल लिया। अगर आपको ये इयररिंग्स पसंद है, ये मैंने मीशो से परचेस किया है, इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब makeup पूरा कंप्लीट किया है तो अपने बालों को खोल के थोड़ा स्टाइल कर लेती हूँ, इतना तो बनता ही है।
तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही तो एक लाइक कर दो यार, लाइक करने में क्या जा रहा है आपका। तो चलो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। See you again and bye.